Hello everyone and welcome back to the channel TH CLASSES. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं आपका जो सैम्पल क्वेश्चन पेपर है इंग्लिश 302 का। तो ये एक वीडियो मैं आपके लिए रिवीजन टाइप की वीडियो बना रही हूँ। एक बहुत जल्दी जल्दी मैं क्विक रिवीजन आपका करवाऊंगी और इसके साथ साथ आपको एक मतलब इस वीडियो में हम पूरा ये पेपर नहीं देखने वाले हैं। इस वीडियो में हम जो बच्चे बार बार कह रहे थे कि मैम grammar लेकर आओ, grammar नहीं समझ आ रही है कैसे करें, और इसके साथ साथ अगर लेटर आएंगे तो उनको कैसे सॉल्व करना है, ठीक है, या फिर हमें बाकी जो चीज़ें हैं जैसे कि मॉड्यूल में से अगर क्वेश्चन आएंगे तो वो किस तरीके के आएंगे। तो आपको पता है हमने सिलेबस पूरा कवर कर लिया है, लेकिन अब आपकी grammar सेक्शन जो मैंने आपसे कहा था कि वीडियो अलग से आएगी, वो वीडियो ये होने वाली है, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी, तो प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करिएगा और चाहें तो इसको टू एक्स की स्पीड पर देख सकते हैं, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगी ये वीडियो। देखो हमने पूरा पेपर पहले हम कवर कर चुके हैं, तो अगर जिसको पूरा देखना है वो पहले देख लेगा, जो पहले की वीडियोज़ है उनको। तो इसमें देखो पार्ट ए है और एक पार्ट बी है, हमें दोनों पार्ट्स करने हैं, दोनों में से कोई एक नहीं करना है। हमें जो मॉड्यूल है उसमें ऑप्शन मिले हैं, ठीक है। पार्ट ए जो है उसमें भी इसी तरीके से सेक्शन मिलेंगे आपको प्रिस्क्राइब टेक्स्ट के, ठीक है। फिर उसके बाद grammar मिलेगा, फिर उसके बाद आपका सेक्शन डी है जिसमें राइटिंग स्किल्स वगैरह हैं, तो वो राइटिंग स्किल्स को लेकर बच्चों के मन में कन्फ्यूजन थी। ये देखो ये सारे क्वेश्चन हम पहले ही कर चुके हैं, जैसे कि जो where the mind is without fear, इसका लेखक कौन है, इसका पोएट कौन है इस पोएम का। तो देखो पोएट और पोएम के नाम अभी इसे रिवाइज कर लो जल्दी से जल्दी, क्योंकि पेपर आज ही है, तो अगर आज रिवाइज कर लोगे अभी तो बहुत याद भी रहेगा आपको। तो इस पोएट का नाम, इसकी पोएम के पोएट का नाम है रविंद्रनाथ टैगोर, ठीक है। अब देखो सेकंड क्वेश्चन में बहुत बच्चे मुझसे कह रहे थे कि मैम आपने ग्रैंड मदर जो है यहाँ पर ग्रैंड मदर बैग नहीं करती है लव के लिए, उस जो कमला दास है यानी जो पोएट है वो बैग करती है। तो क्या हुआ कि उस उस वीडियो में मैंने ग्रैंड मदर इसलिए पढ़ा क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ था, ठीक है, जैसा आपके क्वेश्चन पेपर में लिखा हुआ था मैंने वही फ्लो फ्लो में पढ़ दिया और मैंने भी ध्यान नहीं दिया इतना, तो उसके लिए माफ़ करिएगा। चलिए बाकी सारी चीज़ें छोड़ते हैं और अभी हम आते हैं हमारे क्वेश्चन जो कि इम्पोर्टेंट है। देखो यहाँ पर आपको क्या करना है, बेसिक बेसिक मैं वैसे समझा देती हूँ। सिक्स से सेवन जो नंबर क्वेश्चन है, पहले आपका ये टेक्स्ट आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है, पैसेज टाइप का है, फिर उसके बाद जो आंसर दिए हुए हैं, क्वेश्चन दिए हुए हैं, उनके आंसर करने हैं, ठीक है। अब उसके बाद इसी में से आपको यहाँ पर इनमें से जो सही ऑप्शन है वो आपको टिक करना है, ठीक है। उसके बाद सेकंड इसमें जो है एट्थ क्वेश्चन में आपको मैच द फॉलोइंग करना है कि my son will not be a beggar, ये वाली जो हमने पूरा एक चैप्टर पढ़ा था उसमें आ, किसका बिहेवियर कैसा था, तो ये हमने बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है। उसके बाद आंट प्रमिला के बारे में, आंट प्रमिला ने कौन से ऐसे शब्द थे जिन्होंने आंट प्रमिला के आराधना को बहुत ज़्यादा हर्ट किया कि वो एक अडॉप्टेड चाइल्ड है, ठीक है, कि वो एक अडॉप्टेड चाइल्ड है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका, यहाँ पर देखो नॉन प्रेस्क्राइब टेक्स्ट, टेक्स्ट में यहाँ पर आपको दिया हुआ है एक पैसेज, ठीक है। उसके बाद दस और ग्यारह जो नंबर क्वेश्चन है, ये दोनों दस और ग्यारह, इसमें आपको क्या करना है, इस पैसेज में से आंसर निकालने हैं, तो ये आप कर लेंगे। उसके बाद आपका नीचे दिया हुआ एक टाइटल निकालना है, ये जो है ये कुछ फ्रेजेस दिए हुए हैं, इनमें से टाइटल आपको निकालना है, ठीक है। तो ये सब आप कर लेंगे, आई होप सो। ये, ये भी पैसेज है। और फिर उसके बाद आपका ट्रू और फॉल्स है। ट्रू और फॉल्स बेसिकली आपको बताना है कि क्या सही है क्या गलत है, तो ये सब हम कर चुके हैं। उसके बाद आपका सेक्शन सी, यहाँ से आपका इम्पॉर्टेंट है और ये मैंने पिछली वीडियो में भी समझाया था लेकिन काफ़ी बच्चों को समझ नहीं आया। देखो आपको क्या करना है, फोर्टीन नंबर क्वेश्चन से करेक्ट अल्टरनेटिव चूज़ करना है, यानी कि सही जो ऑप्शन है इनमें से वो आपको चूज़ करना है और एक एक मार्क्स के सारे क्वेश्चन होने वाले हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन में लिखा है माय फैमिली यानी मेरा परिवार डैश इन भोपाल यानी कि भोपाल में फॉर फाइव ईयर्स नाउ क्या करता है, मेरा परिवार भोपाल में अभी, अभी लिखा हुआ है यानी रहता है, तो रहता है या रह रहा है, कितने सालों से रह रहा है, पाँच सालों से रह रहा है, तो रह रहा है उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं has been living. I N G form का मतलब होता है रह रहा है, ठीक है। या फिर अगर यहाँ पर ये होता कि मेरा परिवार पास्ट में पाँच सालों से पाँच साल या फिर भोपाल में रह चुका है, रह चुका है तो इसमें आएगा हैज़ लिव्ड यानी कि रह चुका है। ई डी लग जाए तो इसका मतलब पास्ट की बात हो रही है, लेकिन यहाँ पर नाउ लगा हुआ है यानी प्रेजेंट की बात हो रही है, इसलिए प्रेजेंट में ही अभी जवाब देना था और इसीलिए इसका आंसर हैज़ बीन लिविंग होगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखो द विंड यानी कि जो हवा है डैश हैवीली येस्टरडे यानी कि कल, कल बहुत तेज़ हवा बही थी, तो उसके लिए क्या होगा, बह रही थी, कितनी तेज़ हवा बह रही थी, तो वॉज ब्लोइंग कि बहुत तेज़ हवा बह रही थी। उसके बाद कुछ क्वेश्चंस आते हैं, उसमें से आपको क्या करना है, किसी भी तीन क्वेश्चन, किसी भी तीन fill in fill in the blanks को आपको भरना है। तो इसमें आपका ये क्वेश्चन जो है ये प्रपोजिशन से दिया गया है। प्रपोजिशन का मतलब क्या होता है, जहाँ पर हमें पोजीशन का पता चले किसी भी चीज़ की। जैसे वी शुड लिव या वी शुड लिव यानी कि हमें अपने मीन्स का मतलब होता है जो भी हमारे पास चीज़ें अवेलेबल हैं उन्हीं के साथ रहना चाहिए, उन्हीं में रहना चाहिए, तो उन्हीं में, तो इसका मतलब हो जाएगा यहाँ पर विद इन लगेगा, ठीक है, विद इन लगेगा। विद इन का मतलब होता है कि जो हमारे पास है उसी चीज़ में हमें रहना है, ठीक है। अब नेक्स्ट है I could not agree him, तो देखो जहाँ पर भी अग्री आए ना तो उसके साथ तो हमेशा विद प्रपोजिशन लगती है, मैं उसके साथ अग्री नहीं कर सकी, विद का मतलब भी होता है साथ, ठीक है, मैं उसके साथ अग्री या सहमत, सहमत नहीं हो सकी।
He travelled all dash the world, यानी कि वो पूरे वर्ल्ड में घूमा हुआ है, तो ओवर आएगा यहाँ पर, old all over the world until he was eighty years old, जब तक वो अस्सी साल का नहीं हुआ। अब उसके बाद है the ball rolled dash the hole, यानी कि जो बॉल है वो रोल होते होते होल में चली गई, तो होते होते इन टू आएगा, ठीक है, इन टू द होल, उसमें चली गई, में का मतलब होता है इन टू, ठीक है, वैसे में का मतलब इन होता है वैसे तो, पर यहाँ पर होल में चली गई तो इन टू द होल, ठीक है। अब उसके बाद टाइप ऑफ, यहाँ पर दो सेंटेंसेस, किसी भी दो टाइप की सेंटेंसेस को आपको पता लगाना है, हम पीछे कर चुके हैं। उसके बाद है आपका फिल इन द ब्लैंक्स करना है आपको डब्ल्यू एच जो फैमिली है, देखो डब्ल्यू एच फैमिली भी मैंने आपको समझाई थी, जहाँ पर व्हाट आता है, ठीक है, व्हाट का मतलब होता है क्या, ठीक, हुम आता है, हुम का मतलब होता है कौन या कैसे, कौन, ठीक है, हुम। उसके बाद हु आता है, हु का भी मतलब बेसिकली कौन ही होता है। हुम का तो देखो हुम का मतलब किसका भी हो सकता है, तो वही सब हमसे बोला गया है और ये भी हम पीछे कर सके हैं, कर चुके हैं। तो यहाँ पर पहले आपको आंसर पढ़ना पड़ेगा। माय हॉबी स्विमिंग, यानी मेरी हॉबी स्विमिंग है, तैराकी है। तो अगर कोई इंसान आपसे पूछेगा, क्या पूछेगा आपके बारे में कि आपकी हॉबी क्या है, क्या है, है ना, तो इसीलिए यहाँ पर व्हाट आएगा कि आपकी हॉबी क्या है, और वो बता रही है कि मेरी हॉबी स्विमिंग है, बता रहा है बेसिकली। उसके बाद यहाँ पर देखो it's interesting I enjoy it, यानी कि वो बहुत इंटरेस्टिंग है, मैं बहुत इंजॉय कर रहा हूँ। तो कोई आपसे अगर ये पूछ रहा है कि आपकी नई जॉब कैसी है, कैसी है, हाउ, ठीक है, how, how is your new job, how का मतलब होता है कैसा या कैसी। उसके बाद ये देखो it ended before eight P M, यानी कि वो तो पहले आठ बजे से पहले ही ख़त्म हो गई। तो डिड द पार्टी एंड, यानी कि कब ख़त्म हुई, when did the party end. तो ये देखो इसका आपको सिंपल सा ये फंडा है कि पहले आपको आंसर पढ़ना पड़ेगा, आंसर में समझना है कि आंसर में कह क्या रहा है। अगर कोई ये कह रहा है कि जैसे कि यहाँ पर था इट एंडेड बिफोर आठ पी एम, एट पी एम, यानी कि आठ बजे से पहले पार्टी ख़त्म हो गई, तो आप सवाल में क्या पूछेंगे कि पार्टी कब ख़त्म हुई, ठीक है, तो इसलिए व्हेन आएगा। तो ये तो आपका पूरा इस तरीके से। अब आपका देखो यहाँ पर करेक्ट पैसिव फॉर्म निकालनी है, ये भी हम पीछे कर चुके हैं, तो आई होप समझाने की ज़रूरत नहीं है। अब आता है आपका फंक्शनल राइटिंग स्किल्स। अब ये इंपॉर्टेंट है, इसमें आपको देखो क्या दिया हुआ है। सबसे पहले एक टेक्स्ट दिया हुआ है, ये पूरा टेक्स्ट बेसिकली ये पैसेज टाइप का है। आ, इसमें आपको करेक्ट अल्टरनेटिव निकालने हैं। यहाँ पर 19 और 20 क्वेश्चन इसमें से दिया हुआ है और तीन मार्क्स का है। तो पहला आपसे बोला गया है कि करेक्ट ऑप्शन निकालो जो कि एक परफेक्ट आर्टिकल, इस परफेक्ट टाइटल होगा इस आर्टिकल का। तो एक आर्टिकल की फॉर्म में एक पैसेज दिया हुआ है और इनमें से क्या टाइटल इसका हो सकता है। तो एक तो ऐसा क्वेश्चन आएगा जो आपको बताना पड़ेगा। उसके बाद ये जो है ये ऑप्शन कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो इस आर्टिकल के बारे में सही चीज़ें समझा रहा है, तो वो है। अगर आप ये नहीं कर पा रहे हैं तो आप इसके अलावा इसको आपको और करके एक और क्वेश्चन दे दिया कि समराइज़ करो कि सेंट्रल आइडिया क्या है इस आर्टिकल का, यानी कि ये जो आर्टिकल है पूरा उसके बारे में आप समराइज़ करके कह सकते हो कि ये आर्टिकल किस बारे में है, ये किस बारे में बात करता है। तो आप बोल सकते हो कि ये जो आर्टिकल है फेयर कम्प्लेक्शन जो है वो किस तरीके से ऑब्सेशन है, किस तरीके से जो सोसाइटी है वो गोरे लोगों के प्रति बहुत ज़्यादा आकर्षित रहती है। तो ये सब आपको इंग्लिश में लिखना पड़ेगा, ठीक है। उसके अलावा नीचे भी कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं और उसके बाद आपको यहाँ पर ये क्वेश्चन दिया हुआ है ट्वेंटी एथ क्वेश्चन। इसमें देखो ये क्वेश्चन जो है ये भी आपका ऊपर जो हमने आर्टिकल पढ़ा उसी से है। तो यहाँ पर कुछ आपको फिल इन द ब्लैंक्स दे दिए गए हैं। अब इन फिल इन द ब्लैंक्स में आपको सही ब्लैंक भरना है, ठीक है। ये भी हम कर चुके हैं और ये भी मैं आपको समझा चुकी हूँ, तो मेरे हिसाब से समझाने की ज़रूरत नहीं है। या फिर अगर आप वो ना कर पाएँ तो यहाँ पर भी और करके आपको फ्लुएंसी आर्टिकल जो है, फ्लुएंसी होती है आर्टिकल में वो क्या होती है, कि राइटर क्या लिखना चाहता है, टेक्स्ट को किस तरीके से लिखता है, कि वो ऑडियंस को थैंक करना चाहता है या उसको मतलब कॉज और इफेक्ट फाइंड करना, तो इनमें से कोई नहीं, ये आपको बताना पड़ेगा इसमें। अब कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं जो ट्रू और फॉल्स हैं, ठीक है, तो आपको ट्रू और फॉल्स करने हैं, ये भी हम कर चुके हैं। अब आता है आपका सेक्शन ई, इसमें आपको बताना है कि सही और केयरफुली आपको सभी सूटेबल आंसर इसमें फाइंड करना है। तो ये मैं आपको करवा देती हूँ। What a receptionist does not need from the following list to do her job efficiently, यानी कि कौन सी ऐसी चीज़ है जो कि रिसेप्शनिस्ट को ज़रूरत नहीं होती है अपनी डेस्क पर। हमने पीछे जो हमने वीडियोस अपलोड करी हैं receptionist reception desk in you वाला चैप्टर, तो उसमें हमने क्या पढ़ा था कि रिसेप्शन की रिसेप्शनिस्ट की ड्रेस पर डेस्क, क्या बोल रही हूँ, रिसेप्शनिस्ट की जो डेस्क होती है उस पर क्या-क्या चीज़ें रखी होती हैं, ठीक है। तो उसमें आपको मैंने बताया था कि एक टेलीफोन डायरेक्टरी भी होती है, एक इंडेक्स बुक भी होती है टेलीफोन नंबर्स की जो कि वो यूज़ करती रहती है, name and address of hotels भी होती है। तो ये सारी चीज़ें तो होती हैं, लेकिन इनमें से एक हॉबी डायरी नहीं होती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एक हॉबी डायरी उसके पास नहीं होती है। उसके पास और क्या-क्या चीज़ें होती हैं, उसके पास उसके लिए जो फ्लाइट के शेड्यूल है आसपास वो सारी चीज़ उसके पास होती है, फ़्लाइट के शेड्यूल कब आने वाली है, फ़्लाइट कौन सी फ़्लाइट कब आएगी, ठीक है। और इसके अलावा रेलवे के जो टाइम टेबल होते हैं वो भी इसके पास होता है, क्योंकि अगर किसी भी इंसान ने उसे रेलवे के बारे में पूछ लिया रेल कौन सी कब आ रही है, तो वो भी इसे बताना पड़ेगा। और इसके अलावा कौन सा टूरिस्ट प्लेस यहाँ पर बहुत अच्छा है, ठीक है। कोई मान लीजिए रिसेप्शनिस्ट एक होटल में है, आ, या शिमला का मैंने एग्जांपल दिया था, शिमला में किसी होटल में है, तो कोई भी वहाँ पर अगर हम जैसे घूमने जाते हैं तो हम उनसे पूछेंगे कि कौन सा ऐसा प्लेस है जहाँ पर हम घूमने जा सकते हैं, तो वो भी उसे बताना पड़ेगा। अब नेक्स्ट है टू प्राइम रिक्वायरमेंट्स, ये मैंने आपको कहा था ना कि बहुत इंपॉर्टेंट है और ये आएगा ही आएगा कि दो प्राइम रिक्वायरमेंट्स क्या होती है एक रिसेप्शनिस्ट की जॉब की। Courtesy and diplomacy, good manners and smile, courtesy and good manners, smile and diplomacy. तो इनमें से आपको बताना है क्योंकि मैं करवा चुकी हूँ और आप बताएंगे कि क्या होना चाहिए। अब उसके बाद है, इसके अलावा आप यहाँ से और में ये वाले क्वेश्चन भी कर सकते हैं कि ड्यूटीज़ क्या होती हैं, ऑफिस ड्यूटीज़ क्या होती हैं एक रिसेप्शनिस्ट की, ये भी मैं आपको करवा चुकी हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर देखो ये।
यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर बोला गया है एक मार्क्स का है सिर्फ, कुछ अंडरलाइन एक्सप्रेशन, जैसे ये वाला जो एक्सप्रेशन है इसकी जगह पर इनमें से कौन सा एक्सप्रेशन आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो रिसेप्शनिस्ट ने बोला गुड मॉर्निंग शिमला स्टूडियोज़। मैंने आपको क्या कहा था कि हमेशा जब रिसेप्शनिस्ट कॉल उठाएगी तो वो क्या बोलेगी, पहले ग्रीट करेगी, फिर अपनी कंपनी की आइडेंटिटी देगी कि वो कहाँ से बात कर रही है। फिर उसके बाद राकेश ने बोला कि here is Rakesh from Manali, मैं राकेश बोल रहा हूँ मनाली से। राकेश फिर आगे कहता है what do you want, कि तुम्हें क्या चाहिए। तो ये बहुत गलत सा लग रहा है ना, मतलब उसने ऐसा लग रहा है कि अजीब सा वो फील दे रहा है, कि रूड फील दे रहा है। तो आपको इनमें से निकालना है कि कौन सा इसमें सही आंसर हो सकता है। Hi I was waiting for your phone, कि मैं आपकी ही फ़ोन का इंतज़ार कर रहा था। Nice to know how are you, कि आप कैसी हो, ठीक है। Why have you called Rakesh, क्योंकि राकेश ही यहाँ पर बोल रहा है तो राकेश तो राकेश से जवाब नहीं पूछेगा, तो इन दोनों में से तो कोई नहीं हो सकता। अब है इन दोनों में से कौन, कोई एक, ठीक है। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा आएगा, जिससे आपकी भी जल्दी से रिवीजन हो जाएगी। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है इसी में और करके कि आपको कुछ डायलॉग दिए हुए हैं और आपको बताना है कि एक टेलीफोन कन्वर्सेशन है या फिर एक फेस टू फेस कन्वर्सेशन हो रही है, रूड है या पोलाइट है। तो ये मैंने आपको समझाया था ना, फर्स्ट चैप्टर में भी हमने देखा था। देखो जैसे हम यहाँ पर देखते हैं, हिंदुस्तान पेट्रोलियम रिसेप्शनिस्ट कहता है हिंदुस्तान पेट्रोलियम से मैं बात कर रहा हूँ, कैन आई हेल्प यू, क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। मैन कहता है दिस इज़ रंजीत मलिक, कि मैं रंजीत मलिक बात कर रहा हूँ, कि मैं विक्रम यादव से बात कर सकता हूँ प्लीज़। तो प्लीज़ का इस्तेमाल हुआ है तो ये तो काफ़ी ज़्यादा पोलाइट लग रही है। तो रिसेप्शनिस्ट कह रही है hold the line. Hold the line का क्या मतलब है कि होल्ड द लाइन, लाइन कब होल्ड करते हैं, जब टेलीफोन पर बात हो रही हो। तो इसका मतलब ये क्या है, एक टेलीफोनिक कन्वर्सेशन है, एक टेलीफोन पर बात हो रही है, तो और पोलाइट भी है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर प्लीज़ का भी इस्तेमाल हुआ है, तो इसलिए सी आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट आपका कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं और सही आंसर आपको चूज करके लिखना है। देखो स्टेप्स अरेंज करने हैं टेलीफोनिक कन्वर्सेशन की, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मैंने आपको पहले ही बताया था कि किस तरीके से आप स्टेप्स अरेंज करते हैं। सबसे पहले वो ग्रीट करती है, ठीक है, ग्रीट करने के बाद वो उसको ऑफर करती है हेल्प, ठीक है, हेल्प ऑफर करती है। फिर उसके बाद वो एक्नॉलेज करती है कॉल, ठीक है, फिर ऑब्टेन करती है कॉलर की आइडेंटिटी और फिर टेक्स डाउन अ मैसेज, की मैसेज लेती है, ठीक है। ये थे इसके स्टेप्स। आपको जनरल रूल बोले गए हैं कि कॉलिंग आउट करने के लिए, टेलीफोन नंबर को कॉल करने के लिए कौन से जनरल रूल आप इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। हाँ, तो उसके बाद यहाँ पर देखो ये इंपॉर्टेंट है, आप कुछ पेयर्स दिए हुए हैं थ्री टू ये इस तरीके से, तो ये आपको बेसिकली ये जनरल रूल बताए हुए हैं। मैंने आपको बोला था ना कि आपका आ सकता है। फिर ये वाला हमने पोर्शन नहीं किया है क्योंकि ये मॉड्यूल टू है और ये ऑप्शनल है, या तो आपको ऊपर वाला ऑप्शन करना है या फिर ये, तो हम ये स्किप करेंगे। उसके बाद हमारा क्या है, उसके बाद हमारा ट्वेंटी, एक मिनट रुकिए, पार्ट बी है, ये रहा, ठीक है, पार्ट बी है जिसमें पहला क्वेश्चन यानी कि ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है, या ये भी आपको करना है। ये कोई बच्चा ये ना करे कि ऊपर वाला कर दे और फिर ये पार्ट भी भूल जाए, ये बोले कि मॉड्यूल मतलब उसमें नहीं है, ऑप्शन में नहीं है, तो ये आपको करना ही करना है, कंपलसरी है, ठीक है। मॉड्यूल में आपको चॉइस है, इसमें चॉइस नहीं है। अब आपको कोई भी एक क्वेश्चन इसमें से करना है कि पोएट कैसे डिस्क्राइब करता है हेवन ऑफ फ्रीडम को। हमने पढ़ा था ना कि जहाँ पर where the mind is without fear poem हमने पढ़ी थी, उसमें पोएट कहता है कि हेवन ऑफ फ्रीडम कैसा हो, जहाँ पर शिक्षा सबको, एजुकेशन सबको, अ, अ, सही तरीके से और बिना डिस्क्रिमिनेशन के दी जाए, सभी को इक्वल एजुकेशन दी जाए, सभी को अपने बोलने का, अ, सभी को लॉजिक पता हो क्या वो कह रहे हैं, कि भारत के लोग ऐसे हों जहाँ पर उनके मन में डर ना हो, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट इसी में दिया हुआ है, why did the peasants say the name of God hundred times. क्यों जो पेजेंट्स होते हैं, यानी जो ये कहाँ से है, नाइट ऑफ द स्कॉर्पियन से, याद आया आपको, हमने पढ़ा था, ये निसिम इज़ेकिल की पोएम है, ठीक है, निसिम इज़ेकिल, मैं स्पेलिंग भी लिख देती हूँ, अगर पोएम का, पोएट का नाम आ जाए तो प्लीज़ लिख दीजिएगा, निसिम इज़ेकिल, ठीक है। इसकी पोएम है नाइट ऑफ द स्कॉर्पियन। इसमें इसकी माँ को, आ, एक बिच्छू जो है डस लेता है, तो वो कह रहा है कि जो उसके आसपास के जो किसान या पड़ोसी आए उन्होंने भगवान का नाम हज़ारों बार क्यों लिया, to paralyse the, to paralyse the evil one, paralyse the evil one, कि वो चाहते थे जो बिच्छू है वो पैरालाइज हो जाए और अगर वो मूव करता है तो उसकी माँ में भी जहर चढ़ेगा, ठीक है, इसीलिए। नेक्स्ट है देखो उसमें एनी वन क्वेश्चन का आपको आंसर करना है, और ये भी नाइट ऑफ द स्कॉर्पियन से है और ये भी where the mind is without fear से है, तो ये दोनों पोएम इंपॉर्टेंट है, इनके पोएट का नाम और पोएम का नाम याद रखिएगा। नेक्स्ट देखो, अ, इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी एथ की बलदा, बलदेव की जॉब डेंजरस क्यों थी, the tiger in the tunnel. अच्छा, बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं tiger in the tunnel poem, अ, जो चैप्टर है वो हमने कंप्लीट नहीं किया है, तो हमने कंप्लीट कर लिया बच्चों चैप्टर। नीचे जो आपके दिए हुए हैं ना वो एक्सरसाइज वगैरह वो इंपॉर्टेंट नहीं है, वो नहीं आने मतलब आएँगे पेपर में, बट इन द सेंस कि हमने जो किया है वो पू-, बिल्कुल पूरा कंप्लीट किया है। और यहाँ पर देखो ये दो मार्क्स का है, बलदेव की जॉब डेंजरस क्यों थी, क्योंकि वो जंगल के बीचों बीच काम कर रहा था और उसका जॉब क्या था कि वो, अ, जो ट्रेन आती है उसको ग्रीन लाइट दिखाना, उसको सही, अ, राह दिखाना आगे, और उसको सिग्नल देना कि आगे सब सही है। और वो जॉब इसलिए डेंजरस थी क्योंकि वो जंगल के बीचों बीच थे और वहाँ पर एक टाइगर भी रहता था जो मैन ईटर था, यानी कि लोगों को खाता था, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट है she dance for only one person, यानी कि पर, एक ही इंसान के लिए उसने डांस किया। हु वॉज दिस पर्सन, वो पर्सन कौन था? ये वाला चैप्टर है I must know the truth से आराधना वाला चैप्टर हमने पढ़ा था ना। आराधना वाले चैप्टर में वो अपनी माँ के लिए डांस करती है, तो वो किसके लिए डांस करती है? आंसर होगा मदर के लिए। और वो अपनी मदर के लिए ही क्यों डांस करती है? क्योंकि उसकी मदर ने कहा था कि तुम अगर मुझसे प्यार करती हो तो तुम डांस ज़रूर करोगी। नेक्स्ट है why did Aradhana think that she was not beautiful. Aradhana क्यों सोचती थी कि वो सुंदर नहीं है? Because she was dark and skinny, क्योंकि वो एक डार्क और उसका स्किनी कम्प्लेक्शन, कम्प्लेक्शन, डार्क कम्प्लेक्शन और स्किनी थी, वो डार्क एंड स्किनी थी, ठीक है, यानी कि वो पतली सी थी और बहुत, अ, आ, काली थी, ठीक है, आप ये कह सकते हैं, काली तो नहीं <laughs> पर दबा हुआ रंग था। नेक्स्ट देखो, what is the surprise of the life that the train driver received, यानी कि ट्रेन ड्राइवर ने क्या सरप्राइज रिसीव किया था टाइगर इन द टनल में, कि जो टाइगर था वो उसका जो ट्रेन का जो आगे वाला पार्ट था, फ्रंट जो पार्ट था, उसमें टाइगर की हाफ बॉडी फंसी हुई थी और इसका मतलब ये था कि टाइगर अब मर चुका है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है अकॉर्डिंग, ये आपका क्वेश्चन दिया हुआ है पैसेज में से। नेक्स्ट आपका देखो नॉन प्रिस्क्राइब टेक्स्ट है, इसमें क्या करना होता है, इसमें आपको ये पैसेज दे दिया है, क्वेश्चन दिए हैं, फाइंड आउट करना है और फिर लिखना है। सेम नीचे वाले क्वेश्चन में भी ऐसे ही है। अब हम आते हैं हमारे, अच्छा देखो यहाँ पर ये वाला मैंने आपको समझाया था ना कि वर्ड आ जाएगा आपको सिमिलर मीनिंग का निकालने के लिए, कि कोई भी दो वर्ड्स के आपको सिमिलर मीनिंग, सिमिलर मीनिंग आपको यहाँ से पैसेज में से निकालने हैं, तो ये भी इम्पॉर्टेंट है और करना है आपको। उसके बाद एक आता है पैसेज जो है समरी बनाने के लिए, यानी कि ये पैसेज दे दिया गया पूरा का पूरा, इसमें से आपको समरी निकालनी है। समरी का मतलब क्या होता है कि इस पूरे पैसेज का क्या सार है, इसको छोटे से रूप में आपको लिखना है इस पूरे पैसेज को, ठीक है। यहाँ पर अगर दस ग्यारह लाइन है तो आपको इसको छः लाइन्स में या पाँच लाइन्स में समेट देना है। तो इसमें आप क्या करेंगे कि कुछ मत करना, किसी को अगर कुछ समझ नहीं आ रहा समरी कैसे करें, तो दो लाइन, दो से तीन लाइन ऊपर की उठा लो और दो से तीन लाइन लास्ट की उठा लो, ठीक है, और बीच की एक या दो लाइन उठा लो, हो जाएगा आपका समरी कंप्लीट, ठीक है। जिसको कुछ नहीं समझ आ रहा उसके लिए कह रही हूँ। और ऐसे ही ये वाला कर सकते हैं, अगर ऊपर वाले समरी नहीं आ रही तो ये वाली कर सकते हैं। अब आता है हमारे सेक्शन सी grammar. देखो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो इसमें क्या करना होता है, इसमें आपको वर्ब दी होती है, ठीक है, वर्ब दी होती है और वर्ब को आपको क्या करना है कि सही उसमें लगाना है, यानी कि कौन सी फॉर्म आएगी यहाँ पर। Wind energy dash derive through a process where wind dash use to generate mechanical power और इलेक्ट्रिसिटी। तो यहाँ पर देखो wind energy is derived, is derived, is, is क्यों आया, इज क्योंकि प्रेजेंट की बात हो रही है। डिराइव्ड यहाँ पर देखो जो भी है ना, जो भी आपकी फॉर्म दी हुई हो उसके पीछे ईडी लगा देना, उसके पीछे ईडी लगा देना, बार बार कह रही हूँ ईडी लगाना। अगर ई है पहले से तो सिर्फ डी लगाना, और यहाँ पर भी देखो ई है तो यहाँ पर भी क्या करेंगे, इज़ यूज्ड लिख देंगे, ठीक है, इज़ यूज्ड लिख देंगे। यहाँ पर ये देख लेना कि भाई जो पास्ट में बोल रहा है या फिर प्रेजेंट में बोल रहा है। अगर पास्ट में बोल रहा है तो वॉज यूज लिखेंगे, ठीक है, अगर प्रेजेंट में बोल रहा है तो इज़ यूज लिखेंगे, और फ्यूचर का इसमें कुछ ऐसा कुछ हो, आता नहीं है, ठीक है। अब देखो जैसे इसमें है, इसमें यहाँ पर हिस्ट्री की बात की है, यानी कि ये पास्ट में सेंटेंस है, पास्ट में है तो कुछ नहीं करना, बिना सोचे समझे वॉज लिख देना और उसके पीछे यूज्ड लिख देना, ठीक है। और यहाँ पर भी, यहाँ पर नेक्स्ट क्या है, आ, एक मिनट रुको, नेक्स्ट यहाँ पर देखो क्या है, grain and pump water, there is evidence that the wind energy dash use to propel boats, यानी कि वॉज यूज्ड, यहाँ पर भी वॉज यूज्ड ही आएगा कि ये जो है विंड एनर्जी ये बोट्स को ले जाने के लिए भी नील नदी से यूज़ होती थी। अब देखो नेक्स्ट है इनडायरेक्ट, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट स्पीच में आपको बोलना, इसको कन्वर्ट करना है। तो ये मैं आपको करवा चुकी हूँ, ये भी मैं आपको नीचे करवा चुकी हूँ। इसमें कुछ नहीं करना होता है आपको, इसमें जो है विच शब्द है इनको बीच में आपको लगाना होता है, ठीक है। आ, उसके बाद आपका फंडामेंटल, ये ये फंक्शनल राइटिंग स्किल जो है ये इंपॉर्टेंट है, तो ये देख लेते हैं हम। जो फोर्टी एट लेसन, जो फोर्टी एट क्वेश्चन है इसमें, ये कह रहा है कि आपने एक ऑर्डर प्लेस किया है किसके साथ, सारस इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ, और इसका एड्रेस पूरा दिया हुआ है कि Mayur Vihar Delhi one one zero zero nine two for supply of a washing machine, कि आपने वॉशिंग मशीन का ऑर्डर दिया हुआ है जो कि आपके नए हाउस यानी आर के पुरम, आपका भी एड्रेस दिया हुआ है, सेक्टर आठ house number one forty two C, यहाँ पर डिलीवर होनी है washing machine, but the delivery has not yet been made, यानी डिलीवरी अभी तक हुई नहीं है। तो आपको एक लेटर लिखना है मैनेजर को जिसमें आपको कंप्लेन करनी है non receipt of the machine and inconvenience being experience, और जिससे आपको क्या क्या जो है दुविधा हो रही है, क्या क्या आपको परेशानी हो रही है, और आपका नाम भी दिया है, आप रोहित आहूजा हैं। तो ये कंप्लेन लेटर है। तो बच्चे कह रहे थे कि मैम लेटर करवाओ, तो देखो मैं लेटर करवा रही हूँ आपको। आ, कैसे आपको कंप्लेन लेटर लिखना है, तीन मार्क्स का ये है, ठीक है। तो देखो कर लेते हैं हम इसको भी। तो देखो इसका आंसर आपको इस तरीके से लिखना है। आपका नाम आपको दिया था रोहित आहूजा, ठीक है, हाउस नंबर 142 सी, जो भी आपको एड्रेस दिया था ना, सबसे पहले आपका एड्रेस आएगा और आपका नाम आएगा। फिर उसके बाद आपको एक लाइन छोड़नी है, लाइन छोड़ने के बाद आपको लिखना है डेट, डेट आपने लिख लिया, फिर आपको लाइन छोड़नी है और फिर आपको यहाँ पर उस इलेक्ट्रॉनिक्स या उस कंपनी का नाम लिखना है जो आपको पेपर में दिया जाएगा, ठीक है। फिर आपको लिखना है मयूर विहार, जो भी उसका एड्रेस आपको बताया गया था वो। फिर एक लाइन छोड़ के आप लिखेंगे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट यानी विषय कि किस बारे में है ये letter, complaint regarding non receipt of washing machine order, यानी कि जो नॉन uh, जो वॉशिंग मशीन का ऑर्डर है वो अभी तक नहीं रिसीव हुआ है, उसके बारे में ये कंप्लेंट करते हुए लेटर दिया गया है। फिर एक लाइन छोड़ेंगे, देखो जिस बच्चे को नहीं समझ आ रहा कैसे लिखना है तो ये फॉर्मेट प्लीज़ याद कर लो, ये फॉर्मेट इसी तरीके से आपको फॉर्मल लेटर आने वाला है तो फॉर्मल इसी तरीके से लिखना है। फिर डियर सर या मैडम, ठीक है, फिर एक लाइन छोड़नी है, फिर आपको लिखना है कि I hope this letter finds you well, कि मैं उम्मीद करता हूँ कि ये लेटर आपको आ, अच्छे उसमें मिले। I am writing to express my concern regarding an order, कि मैं अपना कंसर्न बताने के लिए ये लेटर लिख रहा हूँ जिसमें मैंने आपके साथ एक ऑर्डर प्लेस किया था जो कि वॉशिंग मशीन का था, मेरा नाम रोहित आहूजा है। फिर ये भी बताना है कि मैंने रिक्वेस्ट करी थी ये डिलीवरी मेरे नए हाउस यानी आर के पुरम सेक्टर आठ में, ठीक है। उसके बाद अनफॉर्चुनेटली जो एक्सपेक्टेड डेट है डिलीवरी की वो पास हो गई है और मुझे अभी तक ऑर्डर रिसीव नहीं हुआ है वॉशिंग मशीन का और इससे मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम भी आ रही है। सेम वही सारी लाइनें यहाँ पर लिखी गई हैं जो कि क्वेश्चन में आपसे बोली गई थी। और मेरी फैमिली जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ इसी तरीके के जो आइटम्स हैं आ, मतलब टाइम टाइमली अराइवल नहीं हुआ है और मेरी फैमिली पूरी की पूरी वॉशिंग मशीन जो है उस पर रिलाई कर रही है, लेकिन अभी तक ऑर्डर ना आने की वजह से हमें बहुत प्रॉब्लम्स हो रही हैं। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप प्लीज़ इस मैटर को अर्जेंटली देखें और मुझे अपडेट दें जो भी मेरे ऑर्डर का स्टेटस है उसके बारे में, ठीक है। अब मैं समझता हूँ आपके सरकमस्टांसेस, आपके जो भी प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन ये जो डिले है इसके बारे में मुझे प्लीज़ जानकारी दें, ठीक है। और फिर उसके बाद आपको लिखना है जो कम्युनिकेशन है डीले के बारे में, अगर आप मुझे बता देंगी तो वो ग्रेटली अप्रिशिएटेड होगा, यानी मैं बहुत बहुत आपका आभारी रहूँगा। फिर एक बार लाइन एक और छोड़ेंगे, आप क्या करेंगे, ये जिस तरीके से मैंने पैराग्राफ्स में दिया हुआ है वैसे ही आपको पैराग्राफ में लिखना है। फिर उसके बाद आपको लिखना है कि आप, मैं आप पे ट्रस्ट करता हूँ कि आप इस मैटर को ज़रूर देखेंगे और डिलीवरी जो है वॉशिंग मशीन की वो जल्दी से जल्दी हमारे पास पहुँचा देंगे। आपका कोऑपरेशन जो रिजॉल्विंग दिस इशू है वो बहुत ज़्यादा हाईली अप्रिशिएटेड है, यानी मैं आपका कोऑपरेशन याद रखूँगा। फिर आपको लास्ट में लिखना है thank you for your attention, यानी कि आपके अटेंशन के लिए शुक्रिया, ठीक है। फिर सिंसियरली और लास्ट में आपका नाम। तो ये था पूरा लेटर जो कि इस तरीके से आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये लेटर आपको इस तरीके से लिखना था। लेटर मैंने आपको पूरा समझा दिया है। कंप्लेन लेटर आए चाहे किसी भी तरीके का फॉर्मल लेटर आए तो वो जो आपका ये जो फॉर्मेट है सेम यही रहेगा। अगर लेटर के ऊपर और वीडियोस अच्छे से देखनी है तो मैंने वीडियो ऑलरेडी अपलोड की हुई है, आप देख सकते हैं चैनल पर जाकर, ठीक है। अब नेक्स्ट है आपका कोई एक ऑप्शन है, आपको अटेम्प्ट करना है इनमें से। यहाँ पर देखो, ये तो मैं पहले ही करवा चुकी थी मेमोरेंडम को सही करने का। जो ये लाइन दी हुई है ये पजल अप दी हुई है, ठीक है, जम्बल्ड अप है और आपको इनको सही उसमें लिखना है सीक्वेंस में। अब इसका मैंने सेकंड नहीं करवाया था जिसमें कि आपको बोला गया है कि आप सेक्रेटरी हो जिम खाना क्लब के लखनऊ में, आपको एक नोटिस लिखना है जो ज़्यादा पचास वर्ड से ज़्यादा का ना हो और इसमें आपको बताना है अपने मेम्बर्स को कि अटेंड करे extraordinary meeting of the governing body, ठीक है। कोई एक मीटिंग है आपके जिम खाना क्लब में और वो मीटिंग अटेंड करने के लिए बोला गया है, तो आपको यहाँ पर डेट भी इंक्लूड करनी है, टाइम भी, वेन्यू भी, और उसके बाद आपको लास्ट में प्रभु या प्रतिभा करके नीचे साइन भी करना है। तो आर्टिकल सॉरी नोटिस कैसे लिखते हैं वो मैं आपको दिखा देती हूँ। देखो ये है आपका नोटिस लिखने का तरीका। सबसे पहले आप जो भी आपके क्लब का जो, जो भी आपके कंपनी का नाम दिया हुआ है वो आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। मदुरई जो आपका एड्रेस है वो। फिर आपको यहाँ पर एक लाइन छोड़नी है, यहाँ पर बड़े-बड़े शब्दों में कैपिटल लेटर्स में नोटिस लिखना है। यहाँ पर भी लिख सकते हैं, इस तरफ भी, यहाँ पर ज़्यादा वो रहेगा लेकिन जैसा आपको ठीक लगे। फिर आपको एक लाइन और छोड़नी है और लिखना है डेट, क्योंकि वहाँ पर बोला गया था कि डेट ज़रूर लिखनी है। उसके बाद आपको लिखना है मीटिंग विद government authority, governmental authority, यानी कि ये टाइटल होता है, मतलब किस बारे में है ये मीटिंग, इसीलिए, ठीक है, ये टाइटल ज़रूर लिखना है। अब नीचे यहाँ पर ये लाइन है, यहाँ से हमेशा नोटिस स्टार्ट होता है। नोटिस में सबसे पहली लाइन होती है this notice is to inform all the members of the Gymkhana club. अब देखो कई बार स्कूल वाले बच्चों के लिए भी नोटिस आ जाता है, तो उसमें आप क्या लाइन लिखेंगे, this notice is to inform all the students of, ये जो भी स्कूल का नाम है वहाँ पर वो आएगा, ठीक है। तो उस तरीके से मैं आपको समझा रही हूँ। तो यहाँ पर बेसिकली है जिमखाना क्लब के सभी मेंबर्स को ये बताया जाता है, इन्फॉर्म किया जाता है कि फ्यू गवर्नमेंटल ऑफिसर, यानी कि जो गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स हैं वो हमारे साथ कुछ मीटिंग्स करना चाहते हैं क्लब मेंबर्स के साथ, और जिसमें वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइडियाज़ जो हैं किसके बारे में, हेल्थ केयर और एक्सरसाइज के बारे में, इसके बारे में बात करना चाहते हैं। अब जो डेट डिसाइड हुई है वो हुई है मीटिंग की दिसंबर तेईस दो हज़ार अट्ठारह संडे से द मीटिंग स्टार्ट साढ़े नौ ए एम शार्प, यानी कि जो मीटिंग है वो साढ़े नौ बजे स्टार्ट हो जाएगी। और जो वेन्यू हुआ है उसके लिए, तो वो वेन्यू का एड्रेस भी आपको यहाँ पर बताना है कि जो venue chosen for the same is, मतलब इसके लिए जो वेन्यू चूज़ किया गया है वो है कम्युनिटी सेंटर का ऑडिटोरियम बी वन, ठीक है। All the members are therefore requested to visit and join the meeting on the mention date, यानी कि सभी मेंबर्स को ये बोला जाता है कि ये जो मीटिंग है इसको ज़रूर ज़रूर आए और जो मेंशन डेट दी गई है उसमें आप अपना योगदान दें, ठीक है। अब ज़्यादा इंक्वायरी के लिए you you can contact the undersigned. Undersigned का मतलब होता है जो नीचे साइन किया है उससे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, जिसमें ज़्यादातर सेक्रेटरी का नाम आता है। अगर स्कूल में आ रहा है ना, देखो अगर स्कूल के लिए आपको आ रहा है कि बताओ एक नोटिस लिखो जिसमें आपको सभी स्टूडेंट्स को बताना है कि एनुअल डे फंक्शन है, तो उसमें लास्ट में किसके साइन आएंगे, उसमें लास्ट में हेड गर्ल या हेड बॉय के साइन आते हैं, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर बोला जाता है कि आप हेड गर्ल या हेड बॉय हो, और नाम वहाँ पर बताया था प्रभु या प्रतिभा, तो यहाँ पर प्रतिभा करके साइन आपको इस तरीके से करना होगा। साइन इन द सेंस कि आपको सेम वही नाम लिख देना है, ठीक है। तो ये था पूरा आपका इस तरीके से आपको ये पूरा नोटिस लिखना है। तो ये है आपका पूरा नोटिस का फॉर्मेट, ठीक है। तो यही आपका नोटिस का format same as it is paper में आपको लिख कर आना है। तो लेटर हमने समझ लिया, नोटिस हमने समझ लिया। अब उसके बाद कुछ क्वेश्चन नीचे आ जाते हैं कि यहाँ पर आपको एक रिपोर्ट लिखने के बारे में बोला गया है कि रिपोर्ट लिखिए कि आपको एक सरप्राइज़ विजिट करनी है एक हॉस्पिटल में। रिपोर्ट आपको कैसे लिखनी होती है, रिपोर्ट में बेसिकली आपको लिखना होता है कि मैं यहाँ पर गया था, ठीक है। रिपोर्ट में आप सबसे ऊपर लिखेंगे रिपोर्ट अबाउट जो भी आपका टाइटल है, उसके बाद आप लिखेंगे कि ये रिपोर्ट किसके, रिपोर्टेड बाय, यानी कि किस किसने लिए लिखी है रिपोर्ट, किसने करी है ये, उसका नाम आएगा। आप अपना नाम भी लिख सकते हैं अगर कोई नाम नहीं दिया। फिर आप लिखेंगे कि मैं यहाँ यहाँ इस हॉस्पिटल में गया, यहाँ के सीनियर सुपरवाइज़र से मैं मिला, ठीक है। आ, मतलब जो भी आपको लिखना है, हॉस्पिटल कैसा है, उसकी कंडीशन कैसी है, मेडिसिन की कंडीशन, तो ये आप बना बना कर भी अपने आप से भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर नीचे दिया हुआ है कि एक आर्टिकल लिख सकते हैं आप सेव वाटर के ऊपर, तो आर्टिकल भी मैं आपको दिखाऊंगी, लेकिन उससे पहले आप रिसेप्शनिस्ट के जो आ, ये जो इंग्लिश फॉर रिसेप्शनिस्ट है उसके बारे में देख लीजिए। फोर्टी थर्ड क्वेश्चन है कि बीस से पच्चीस वर्ड्स में आपको लिखना है। एक रिसेप्शनिस्ट जब ग्रीट करती है, मतलब ग्रीट करते समय वो हेलो का इस्तेमाल क्यों नहीं करती है, तो इसका आंसर मैंने आपको आई थिंक पिछले से पिछले वीडियो में बताया था कि वो हेलो का इस्तेमाल इसीलिए नहीं कर सकती क्योंकि एक फॉर्मल वे नहीं होता है, और सबसे बड़ी बात कि ये एक आ, इसमें कर्टसी नहीं दिखती है, ठीक है। हेलो अगर वो इस्तेमाल करेगी तो उससे उसका टाइम जो है वो वेस्ट होगा, ठीक है। आपको इसमें सिंपल लिखना है it waste the time and money, यानी कि ये टाइम और मनी वेस्ट करता है, इसीलिए वो सीधा क्या करती है, अपनी गुड मॉर्निंग या गुड आफ्टरनून या गुड इवनिंग, और फिर उसके बाद वो अपनी कंपनी का नाम लेती है ताकि टाइम भी बचे और उसका पैसा भी बचे, ठीक है। नेक्स्ट देखो, what are the likely problems faced while talking taking messages over the phone, यानी कि कौन सी ऐसी प्रॉब्लम है जो फेस करते हैं लोग जो फ़ोन पर बात करते हैं उस समय पर, कौन सी ऐसी प्रॉब्लम है जो मैसेज लेते समय रिसेप्शनिस्ट ज़्यादातर फेस करती है। सबसे पहली बात होती है कि जो मैसेज है वो क्लियर नहीं होता, कई बार मैसेज नॉट क्लियर, ठीक है, ये आप लिखेंगे, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें आपका जो बैकग्राउंड है उसमें से नॉइज़ या वॉइस आ रही होती है। सेकंड लिखेंगे कि यहाँ पर कई बार ऐसा होता है कि जो जो आपका सामने वाला कॉलर है वो रूड होता है और वो कई बार इनप्रैक्टिकल बातें करता है और इररिलेवेंट बातें करता है, तो उसको भी हमें अवॉइड करना होता है। और कई बार ऐसा होता है कि वो ढंग से क्लियरली जवाब नहीं दे पाता है और बहुत सारे क्वेश्चंस क्वेरी करने लग जाता है, ठीक है। अब लास्ट में देखो ये है, आ, ये हम कर चुके हैं ऑलरेडी। अगर आपने पेपर वो हमने जो वीडियोस बनाई हैं सीरीज़ में मॉड्यूल्स वाली, तो उसमें मैंने ये question same as it is आपकी बुक में से उठा कर दे दिया गया है, तो ये क्वेश्चन आपका आप देख लेंगे। इसमें बेसिकली बोला गया है कि आप कशिश होम अप्लायंसेस में काम करते हैं और एक इर्रेट कस्टमर यानी कि एक रूड सा कस्टमर आपके पास कॉल करता है, उसने फूड प्रोसेसर ख़रीदा है और वो बहुत ज़्यादा अपसेट है आपसे, ठीक है, क्योंकि फूड प्रोसेसर डिफेक्टिव है और कोई भी मेंशन नंबर नहीं दिया गया है। जैसा आपकी जो कंपनी है, जो रीजनल ऑफिस है, वो कस्टमर कंप्लेंट या गाइड मतलब उसमें काम नहीं करती है कस्टमर कंप्लेंट में, तो इसीलिए आपको क्या करना है, उसको सही इन्फॉर्मेशन देनी है और उसको बताना है कि उसके लिए आप वो क्या कर सकती हैं। अब लास्ट क्वेश्चन इसका देखो, ये देखो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये भी आपका पेपर, ये भी आपका यहाँ से उठाया गया है, जो आपकी बुक है उसी में से लास्ट में जो ओवरऑल क्वेश्चन दिए गए हैं ना, तो वहीं से ये उसमें से उठाया गया है, ठीक है। तो ये भी आप देख लेंगे, ये मैंने आई थिंक कल ही करवाया है आपको, तो देख लीजिएगा, और ये भी आपका वहीं से लिया गया है। और ये था आपका पूरा पेपर। अच्छा, अब मैं आपको ये जो नीचे है मार्किंग स्कीम है, मैं आपको एक बार वो दिखा देती हूँ, आपका जो आर्टिकल राइटिंग है वो आपको कैसे लिखना है।
देखो, आर्टिकल राइटिंग लिखने के लिए सबसे पहले आप बनाएंगे एक बॉक्स, ठीक है। बॉक्स बनाने के बाद आप लिखेंगे किस बारे में है आर्टिकल, मतलब क्या इसकी हेडिंग है, water conservation, are we even doing anything, यानी कि जो पानी को बचाने के लिए पानी का जो जल संरक्षण होता है उसके लिए क्या हम कुछ कर भी रहे हैं या नहीं, ये हेडिंग आएगी सबसे पहले। बाय में, अ, नीचे ही उसके बाय में आपको लिखना है कि किसने लिखा है आर्टिकल, तो आप यहाँ पर अपना नाम लिख सकते हैं। उसके बाद इसमें अलग-अलग पैराग्राफ होते हैं, तीन से चार पैराग्राफ आप लिख सकते हैं, दो भी इनफ होते हैं इसमें आर्टिकल में। पहला पैराग्राफ में आप इंट्रोडक्शन लिखते हैं कि वाटर कितना ज़रूरी है, ठीक है, वाटर से हमें क्या-क्या चीज़ें, कितने बेनिफिट्स हैं, तो वो सारे लिखेंगे। फिर हम इसकी प्रॉब्लम्स लिखेंगे, ठीक है, पैराग्राफ टू में प्रॉब्लम लिखते हैं और लास्ट में हमें पैराग्राफ थ्री में सॉल्यूशन देना पड़ता है उस प्रॉब्लम का, ठीक है। पहले पैराग्राफ में इंट्रोडक्शन जिसमें हम बताते हैं वाटर क्या है, वाटर क्यों ज़रूरी है, ठीक है। सेकंड पैराग्राफ में प्रॉब्लम की बहुत सारे लोग जो हैं बिना सोचे समझे, आ, पानी को वेस्ट कर रहे हैं, बहुत सारा हमारे पास पानी अवेलेबल है, सेवेंटी फाइव परसेंट जो है अर्थ का सरफेस वो पानी से कवर्ड है, लेकिन वो पानी पीने लायक नहीं है, तो वो सारी चीज़ आप लिख सकते हैं, क्या प्रॉब्लम हम फेस कर सकते हैं इससे, और उसके बाद लास्ट में सॉल्यूशन दे सकते हैं, सॉल्यूशन या कंक्लूजन आप कह सकते हैं। तो ये था आपका पूरा, इस तरीके से आपको आर्टिकल लिखना है, ठीक है। सॉल्यूशन में जैसे कि आप बता सकते हैं कि फंडामेंटल रिस्पॉन्सिबिलिटी है सभी लोगों की कि कैसे वो, अ, पानी को सेव करे, कैसे वो जो बर्तन वगैरह धोते हैं उनका क्या स्टेप हो सकता है जैसे पानी को बचाने के लिए, आ, वो सारी चीज़ें यहाँ पर लिखनी है, ठीक है। तो ये था आपका पूरा, अ, वीडियो जिसमें कि मैंने आपको समझाया grammar से आपको कैसे grammar को टैकल करना है और राइटिंग स्किल भी मैंने आपको समझा दी है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई है तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे अपने सभी साथियों के साथ। इसके अलावा चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा हमारे चैनल TH CLASSES को ऐसे ही और वीडियोज़ के लिए, ठीक है। और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। मैंने बहुत कोशिश करी है कि आपको ये वीडियो अच्छे से समझ आ जाए और आपका जो लास्ट टाइम, जो लास्ट एक क्विक रिवीजन आप कह सकते हैं वो आपकी हो गई होगी, ठीक है। और all the best for all the exams, और english के एग्ज़ाम के लिए खासकर ऑल द बेस्ट। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग अच्छे से अपना एग्ज़ाम देकर आएंगे और प्लीज़ टेंस मत होइएगा, बहुत आसान पेपर आने वाला है और आप कर लेंगे, मुझे आप पर भरोसा है, ठीक है। Thanks for watching.